Hello friends, welcome to my YouTube channel jobs in mining. इस चैनल में हम आपको नए नए Mining जॉब्स, नए नए Mining इन्फॉर्मेशन के बारे में बताते हैं। तो दोस्तों आज मैं लेकर आया हूँ नए Mining जॉब्स जो आई है Hutti gold mine company limited HGML से। तो दोस्तों यहाँ जो है बहुत सारे Vacancy आई है, इसमें Assistant Foreman जो है Mining और अदर डिसिप्लिन के लिए आई है, साथ ही साथ आईटीआई के लिए भी है, बहुत सारे डिसिप्लिन के लिए आई है। तो देखते हैं दोस्तों, इस वीडियो में हम कंप्लीट डिटेल जानेंगे इस जो Vacancy आई है HGML के बारे में। इसमें दोस्तों लोकल और नॉन लोकल दोनों के लिए Vacancy आई है। तो, तो दोस्तों हमारे चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको कोई भी वीडियो नई आने पे आपको नोटिफिकेशन में दिख जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कर दें, साथ ही साथ दोस्तों को शेयर कर दें, जिससे जो है ये वीडियो Mining की इंफॉर्मेशन, Mining की Job रिलेटेड आपके फ्रेंड को भी मिल सके। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, HGML Hutti gold mines company limited, जिसका जो है जो गवर्नमेंट ऑफ कर्नाटका अंडरटेकिंग के में है, इसका हट्टी में है, रायचूर डिस्ट्रिक्ट कर्नाटका स्टेट में इसका हेड ऑफिस है। हेड ऑफिस जो है ये बेंगलुरु में है इसका कॉर्पोरेट ऑफिस। तो Hutti Gold Mines Limited के बारे में थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। तो HGML the Hutti gold mine company limited government of Karnataka undertaking company में है। ये 1947 में इस्टेब्लिश हुई है हैदराबाद गोल्ड माइंस के नाम से। ये ओनली जो है प्राइमरी गोल्ड प्रोड्यूसर कंपनी है। तो दोस्तों ये जो है exploration, development, exploitation of gold deposit करती है कर्नाटका में। इसका हेड ऑफिस जो है बेंगलोर में है और दो यूनिट चलाती है, Hutti gold unit HGU Raichur district में है, दूसरा जो है CGU Chitradurga gold unit जो चित्रदुर्गा डिस्ट्रिक्ट में है। इसका ऑपरेटिंग माइन है अजनहल्ली तुमकुर डिस्ट्रिक्ट में। HGU जो है फुल्ली इंटीग्रेटेड जो है यूनिट है, विद कैपेसिटी जो है पाँच लाख पचास हज़ार टन पर एनम है। HGML जो है ये जो है और जो है हट्टी गोल्ड माइन से प्रोसेस करती है और दो सैटेलाइट माइंस है जो ऊटी ओपन कास्ट है और हीरा बुदिनी एक्सप्लोरेटरी अंडरग्राउंड माइंस है। तो दोस्तों ये सैटेलाइट माइंस क्या हुआ, सैटेलाइट माइंस ये हुआ जहाँ से और जो है या माइंस का रोम जो है वो प्रोड्यूस होती है, पर वहाँ प्रोसेस नहीं होती है। प्रोसेस होने के लिए जो है प्रोसेसिंग यूनिट जो है वहाँ पर होती है, तो उसे सैटेलाइट माइंस बोलते हैं। इसका दोस्तों मेजर एक्सपेंशन जो है ये हो, इसका जो है फेज मैनर में मेटलर्जिकल प्लान में होगी। तो मेनली दोस्तों ये गोल्ड प्रोड्यूस करती है इन कर्नाटका स्टेट में। दोस्तों इसका जो वेबसाइट है Hutti gold dot Karnataka dot G O V dot in में, इसमें दोस्तों आप जो है रिक्रूटमेंट में जाएंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो Vacancy आई है for G eight local and non local and G five local and non local के लिए, तो ये आप देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जो कंप्लीट डिटेल है इसके बारे में देखते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप जो है गूगल पे सर्च कर लें हट्टी गोल्ड हट्टी गोल्ड मैं सर्च ये कर लिया हूँ, तो Hutti gold mines company limited ये जो आ जाएगी आपको, इस पर जो है क्लिक करना है। इसमें जो है आपको रिक्रूटमेंट में जाना है। इससे पहले दोस्तों Hutti gold mines company limited में मैंने सर्च कर दिया, मैंने क्लिक कर दिया। इसमें जो है रिक्रूटमेंट आ रही है दोस्तों। रिक्रूटमेंट दोस्तों आप सबसे पहले recruitment of G eight and G five local और recruitment of G eight and G five non local जो है इस पर आज जो है आपको क्लिक करना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, जो जी जे जो इसका Vacancy आई है इसके बारे में सबसे पहले देखते हैं। तो सबसे पहले जो दोस्तों जो Vacancy आई है लोकल कैंडिडेट के लिए जो आई है, ये लोकल कैंडिडेट कल्याण कर्नाटक प्रदेश के लिए कंस्ट्रक्शन, इसमें Mining डिपार्टमेंट के लिए Assistant Foreman Mining के लिए G five grade local cadre के लिए पंद्रह पोस्ट आई है, जिसमें से अलग अलग कैटेगरी के लिए जी एम के लिए सात Vacancy आई है, एस सी के लिए पाँच Vacancy आई है, एस टी के लिए दो Vacancy आई है, सेकंड ए के लिए एक Vacancy है, टोटल जो है पंद्रह Vacancy आई है। कैटेगरी वाइज जो है आप इसका पोस्ट जो है ये देख सकते हैं। कैटेगरी वाइज जो है वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन जो है ये आप कंप्लीट इसमें देख सकते हैं। दूसरी जो Vacancy आई है Assistant Foreman Diploma मेटलर्जी के लिए है, जी फाइव ग्रेड के लिए है, लोकल कैडर, इसमें से पांच Vacancy आई है, जिसमें से जनरल के लिए दो, थर्ड ए के लिए एक, थर्ड बी के लिए एक, एस टी के लिए एक, तो टोटल फाइव Vacancy आई है। तो कैटेगरी वाइज हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल रिजर्वेशन जो है आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, वो आप देख सकते हो। जी फाइव नेक्स्ट जो Vacancy आई है Assistant Foreman सिविल के लिए आई है, इसमें से एक पोस्ट के लिए आई है, ये जो है कैटेगरी सेकेंड ए के लिए आई है। नेक्स्ट Vacancy आई है Assistant Foreman मैकेनिकल के लिए, इसमें टोटल Vacancy सोलह आई है, जिसमें जनरल के लिए सेवन, एस सी के लिए तीन, एस टी के लिए एक, सेकंड ए के लिए थ्री, थर्ड ए के लिए एक, कैटेगरी वन के लिए एक, टोटल सोलह Vacancy आई है। ये टोटल दोस्तों ये लोकल कैंडिडेट के लिए है। कैटेगरी वाइज वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन जो है आप स्क्रीन पर देख सकते हो। नेक्स्ट जो Vacancy आई है सिक्योरिटी सिक्योरिटी डिपार्टमेंट के लिए, सिक्योरिटी इंस्पेक्टर जी फाइव के लिए, इसमें से छः पोस्ट के लिए आई है, जी एम के लिए थ्री, एस सी के लिए एक, एस टी के लिए एक और थर्ड बी के लिए एक, टोटल छः Vacancy आई है। आगे देखते हैं दोस्तों, Assistant Foreman geology exploration department के लिए दो Vacancy आई है, जिसमें से सेकंड एक रूरल के लिए एक और एस सी एक्स सर्विसमैन के लिए एक Vacancy आई है। नेक्स्ट Vacancy है assistant foreman diamond drilling G five grade के लिए जो है, इसमें लोकल कैडर के लिए है, वो एक पोस्ट के लिए आया है, थर्ड ए रूरल एक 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 कैंडिडेट के लिए आई है।
आगे दोस्तों जो Vacancy आई है ये आईटीआई फिटर के लिए आई है। इसमें से 45 Vacancy है, जिसमें से जन, जनरल के लिए 20, एससी के लिए 7, एसटी के लिए 4, फर्स्ट के लिए 2, टू ए के लिए 7, टू बी के लिए 2, थ्री ए के लिए 1, थ्री बी के लिए 2, टोटल 45 Vacancy आई है दोस्तों। तो अलग अलग कैटेगरी के वाइज जो है वर्टिकल हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन जो है इसमें दिया हुआ है दोस्तों। अगली जो Vacancy आई है ये आई है आईटीआई फिटर के लिए दोस्तों। मेटलर्जिकल डिपार्टमेंट में टोटल 15 Vacancy आई, जिसमें से जनरल के लिए 7, एससी के लिए 3, कैटेगरी 1 के लिए 1, सेकंड ए के लिए 2, सेकंड बी के लिए 1, थर्ड ए के लिए 1, टोटल 15 Vacancy आई है दोस्तों। अगली Vacancy एक्सप्लोरेशन डिपार्टमेंट के लिए आईटीआई फिटर के लिए है, 2 पोस्ट के लिए आई है दोस्तों, जो एसटी के लिए 1 है और सेकंड ए के लिए 1 है। नेक्स्ट Vacancy आई है इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट आईटीआई इलेक्ट्रीशियन के लिए जी एट कैडर में जो है, जिसमें से 2 Vacancy आई है, जिसमें जनरल, जनरल के लिए 1 और थर्ड बी के लिए 1 पोस्ट आई है। अगली Vacancy आई है दोस्तों सिक्योरिटी गार्ड जी एट के लिए टोटल 24 Vacancy है, जिसमें से जनरल के लिए 11, एससी के लिए 4, एसटी के लिए 2, फर्स्ट के लिए 1, सेकंड ए के लिए 3, सेकंड बी के लिए 1, थर्ड ए के लिए 1, थर्ड बी के लिए 1, टोटल 24 Vacancy आई है। अगली Vacancy देख देखते हैं दोस्तों, तो इतनी ही Vacancy आई है दोस्तों। इसमें जो है 15 मार्च 2024 से स्टार्ट है दोस्तों। आप जो है ये चूँकि कन्नड़, कन्नड़ा लैंग्वेज में है तो ये मुझे समझ में नहीं आया है, लेकिन ये मैं इसका फुल जो है पीडीएफ जो है मैं अपलोड यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप Download कर सकते हैं। लास्ट डेट दोस्तों इसका जो है 3 मई 2024 है। इसमें दोस्तों कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, 50% वेटेज होगा जिसका। तो ये था दोस्तों लोकल कैंडिडेट के लिए। अब चलते हैं नॉन लोकल कैंडिडेट के लिए जो Vacancy आई है उसके बारे में चलते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों HGML में नॉन लोकल कैंडिडेट के लिए दोस्तों जो पहली Vacancy आई है Mining डिपार्टमेंट से आई है, Assistant Foreman Mining के लिए टोटल एक Vacancy है, वो जो है एससी के लिए है। दूसरी जो Vacancy आई है मेटलर्जिकल डिपार्टमेंट में foreman Diploma इन मेटलर्जिकल के लिए 2 पोस्ट आई है, जिसमें से एक Vacancy जनरल के लिए है, दूसरी Vacancy एसटी के लिए है, एमआरपी सेकेंड ए के लिए है। थर्ड जो Vacancy आई है एक्सप्लोरेशन डिपार्टमेंट के लिए फोरमैन जियोलॉजी के लिए आई है, G five cadre non local cadre के लिए एक Vacancy है जो है जो कैटेगरी 1 के लिए है। अगली Vacancy आई है Assistant Foreman मैकेनिकल के लिए 3 पोस्ट आई है, पहली जो है सेकंड ए के लिए, दूसरी जो है जनरल के लिए और थर्ड जो है एससी के लिए। नेक्स्ट Vacancy दोस्तों देखते हैं Mining डिपार्टमेंट से आईटीआई फिटर के लिए है, टोटल 9 Vacancy आई है, जिसमें से जनरल के लिए 4 है, एससी के लिए 2 है, कैटेगरी 1 के लिए 2 है, सेकंड ए के लिए फर्स्ट है, टोटल 9 Vacancy आई है। नेक्स्ट Vacancy दोस्तों आईटीआई फिटर के लिए मेटलर्जिकल डिपार्टमेंट में 2 Vacancy आई, जिसमें सेकंड बी और जीएम के लिए एक एक Vacancy आई है। अगली Vacancy इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में आईटीआई इलेक्ट्रिकल के लिए, जिसमें से 2 Vacancy आई है, सेकंड ए के लिए 1 और जीएम के लिए 1 Vacancy आई है।
तो दोस्तों इसके लिए भी दोस्तों आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए ऑनलाइन का वेबसाइट जो है हट्टी गोल्ड माइंस के वेबसाइट से आप जो है ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। इसका साथ ही साथ लास्ट डेट जो है तीन मई 2024 है। इसका फुल जो है पीडीएफ जो है ये यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप Download कर सकते हैं या मुझे जो है पर्सनली व्हाट्सअप करके भी ये मंगा सकते हैं। तो ये था दोस्तों हट्टी गोल्ड माइंस से जो है Assistant Foreman, आईटीआई और सिक्योरिटी के लिए जो Vacancy आई है इसके बारे में कंप्लीट डिटेल आज देखें। तो दोस्तों इसके बारे में पीडीएफ दे दूंगा, साथ ही साथ अगर कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मुझे कमेंट करके मैसेज भी कर सकते हैं। तो दोस्तों ये चूँकि कन्नड़ लैंग्वेज में तो मुझे ज़्यादा कंप्लीट डिटेल नहीं बता पाया मैं, और अगर आपको कन्नड़ लैंग्वेज आती है तो ये जो है पीडीएफ Download करके आप देख सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में नए Mining Job, नए, नए Mining इन्फॉर्मेशन लेके। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।